नमस्कार, मैं हूं Vinaysingh, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और झारखंड में रोजगार को लेकर अब अच्छी खबर आनी शुरू हो गई है, जहां एक और मंत्री बादल पत्रलेख के साथ स्टूडेंट्स की बातचीत काफ़ी पॉजिटिव रही है। वहीं दूसरी ओर झारखंड सरकार ने जेएसएससी के लिए भी नया अध्यक्ष की नियुक्ति कर दी। कल देर शाम को ही ये नियुक्ति हुई थी और हमने आपको ये बताया था कि नियुक्ति हुई है। डॉक्टर सुधीर त्रिपाठी नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। इसके पहले jpsc का भी अध्यक्ष को नियुक्त किया गया था अमिताभ चौधरी को। अब हम आपको उसी दिन बता दिए थे कि 15 नवंबर के पहले नियुक्ति हो जाएगी, हमारे पास पूरी सूचना है और ये सही साबित हुई। यही कारण है कि हमारे विश्लेषण पर ज़्यादा लोगों को भरोसा होता है। लेकिन हम आपको आज ये बताएंगे कि जेएसएससी के नए अध्यक्ष बनने के बाद क्या चुनौतियां होंगी इनके पास में, और मंत्री बादल पत्रलेख के साथ जो बातचीत हुई है इसके क्या मायने होंगे। उम्मीद ये की जा रही है कि 15 नवंबर को सरकार बड़ी घोषणा कर सकती है। हालांकि अभी तक 4000 से 10,000 लोगों के नाम आ रहे हैं जिसकी नियुक्ति की घोषणा करेगी। ये नियुक्ति प्राइवेट सेक्टर का होगा। गवर्नमेंट सेक्टर में जैप के, होमगार्ड के, दरोगा के, एक्साइज के, पंचायत सचिव वाले और jtet को लेकर जो विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं उनके लिए भी अच्छी खबर आ सकती है, क्योंकि इस समय में सरकार को स्वयं ऐसा लगता है कि 5 लाख नौकरी का हम वादा किए थे, लेकिन अब समय आ गया है, एक साल पूरा होने वाला है। स्थापना दिवस एक बेहतर मौका होगा कि जिसमें ये घोषणा की जा सकती है। सवाल अब सामने ये आता है कि झारखंड सरकार युवाओं को नौकरी क्या वास्तव में देना चाहती है और जेएसएससी cgl का क्या होगा और क्या jpsc आने वाली है। ये सबके साथ में एक अच्छी खबर ये भी आई कि सीटेट वाली जो परीक्षा जुलाई से कैंसिल हो रही थी, अब वो 31 जनवरी 2021 को आयोजित होगी। झारखंड में दो नया सेंटर बनाया गया है, जमशेदपुर और हजारीबाग। तो सीटेट की तैयारी करके आप, हो सकता है कि झारखंड सरकार सीटेट वाले को jtet में मौका दे। अभी तक ये नियम नहीं है, लेकिन दूसरे राज्यों में दिया जा रहा है। झारखंड में भी सीटेट पास युवा युवती ये डिमांड कर रहे हैं कि उनको भी झारखंड राज्य में मौका दिया जाना चाहिए। इसलिए सीटेट परीक्षा भी अगर आप पास कर जाते हैं तो भी एक आपके लिए उपलब्धि ही होगी, क्योंकि आजीवन सर्टिफिकेट का वैल्यू हो जाएगा। आप केंद्रीय सारे विश्वविद्यालय, केंद्रीय सारे स्कूल के अलावा भी दूसरे राज्य के स्कूल में जाकर के नौकरी के लिए आवेदन दे सकते हैं।
दूसरी अच्छी खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई होगी उसमें भी ये माना जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट आंध्र प्रदेश के तर्ज पर अपना डिसीजन देगी और झारखंड के छात्र छात्राओं का भला होगा, यानी कि जिनकी नौकरी लग गई है उनकी भी नौकरी बच जाएगी, इससे किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। कल कांग्रेस के प्रतिनिधि मंडल के साथ जो स्टूडेंट्स की बातचीत हुई है, जिसमें बादल पत्रलेख भी मौजूद थे, उन्होंने हर संभव कोशिश किया बताने का कि कांग्रेस आपके साथ खड़ी है। कांग्रेस आला कमान सोनिया गांधी को भी सारे स्टूडेंट्स के बारे में बहुत चिंता है। अब इस लाइन में कितना दम है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन ये समझना जरूरी है कि क्या कांग्रेस अगर रोजगार दिलवा देती है तो युवाओं का दिल जीतने में वो सफल होगी, क्योंकि ये झूठे आश्वासन से स्टूडेंट्स मानने वाले नहीं होंगे। 15 नवंबर तक अगर कोई घोषणा नहीं होती है, ये 30 नवंबर तक भी स्टूडेंट इंतजार कर लेंगे, लेकिन सिर्फ बातचीत करके आश्वासन देने से अब काम चलने वाला नहीं है। एक एक वर्ग का ये भी सोचना है कि सरकार की मंशा अगर रिजल्ट आउट करने की होती, खासकर पंचायत सचिव अभ्यर्थियों की, तो वह 3 नवंबर के पहले भी कर सकती थी, कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन उस बातचीत के दौरान जो कुछ हुआ उसमें सुप्रीम कोर्ट का भी जिक्र किया गया कि सुप्रीम कोर्ट में मामला है, सरकार अपनी ओर से पक्ष रख रही है। तो एक प्रकार से ये बताने की भी कोशिश की गई कि आप इतना ज़्यादा ना तो हतोत्साहित हों और ना ही पेशेंस खो दीजिए, क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट में मामला है तो सुप्रीम कोर्ट जब तक फाइनल वर्डिक्ट नहीं देती है तब तक हम कोई भी रिजल्ट कैसे निकालेंगे। हालांकि छात्र छात्राओं ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट में मामला है, लेकिन हाई कोर्ट में भी जब मामला था तो स्टे पंचायत सचिव पर लगा ही नहीं था। अब jtet वाले की तो चूंकि कोई प्रक्रिया शुरू नहीं हुई, अभी शुरू होना है, 15 नवंबर को शुरू होने की घोषणा हो सकती है, इसमें कोई दो मत नहीं है। लेकिन ये भी देखना पड़ेगा कि नया टेट परीक्षा होगा या फिर 2016 वाले की काउंसलिंग होगी, क्योंकि 16 वाले लोग हाल में ही मोराबादी में एक बड़ा आंदोलन किए थे, जिसके बाद उन्हें आश्वासन दिया गया था कि उनके बारे में सरकार सोचेगी, लेकिन फिलहाल सरकार इसके लिए घोषणा अगर कर देती है तो सारे स्टूडेंट खुश हो जाएंगे। इसलिए खुश हो जाएंगे कि नए स्टूडेंट भी इसमें शामिल होंगे, उन्हें भी उम्मीद रहेगी कि चलो आने वाले समय में उनकी नौकरी लग सकती है। लेकिन नए बच्चे जो हैं, जो बीएड और डीएलएड करके बैठे हुए हैं, उनको ये चिंता सता रही है कि पाँच-पाँच वर्ष में झारखंड में टेट परीक्षा होती है, नौकरी तो मिलता नहीं है, फिर नया टेट परीक्षा अब कब होगी, अगर 2020 में नहीं होगी तो कब होगी।
इसलिए 2025 तक या तो उनको इंतज़ार करना होगा। 16 वाले ये चाहते हैं कि नया टेट लेकर के आप नौकरी ज्वाइनिंग मत करवाइए, क्योंकि 16 वाले जो इंतज़ार बावन हज़ार बच्चे कर रहे हैं उनको पहले मौका मिल जाना चाहिए। वहीं 2013 वाले पचास हज़ार वो भी छात्र बैठे हुए हैं, उनका मानना है कि उनको भी साथ में मौका दीजिए। लेकिन 16 वाले का कहना है कि 13 वाले को दो बार मौका मिला है, तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। और जब वैकेंसी निकलेगी तो और ज़्यादा विवाद हो जाएगा। अभी विवाद कम इसलिए है कि सरकार भी चुप है और कोई वैकेंसी की लाइन नज़र नहीं आ रही है टीचर वाली। वहीं दूसरी ओर सोनी कुमारी का मामला हाईकोर्ट ने तो क्लियर कर दिया, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट में जाकर के रुका हुआ है। देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या निर्णय ले रही है। सुप्रीम कोर्ट अगर निर्णय में आंध्र प्रदेश नियोजन नीति वाली अगर बात को बताती है तो यहाँ पर निश्चित रूप से झारखंड के छात्र छात्राओं का भला माना जाएगा। फिलहाल कांग्रेस के मंत्री ने जो कहा है उसके आधार पर कि नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी तो ये बहुत अच्छी बात है, सरकार पर दबाव भी बनना चाहिए। और दूसरी चीज़ कि जेएसएससी के नए अध्यक्ष के ने काम करने का तरीका उनका अच्छा है। आपने देखा होगा कि छठी जेपीएससी में इतने विवाद के बावजूद भी परीक्षा कंडक्ट करवाया गया, परीक्षा ली गई, इंटरव्यू करवाई गई, रिटर्न निकाला के लिए डेट निकाल करके लिया गया। तो सुधीर त्रिपाठी के आने के बाद जेएसएससी की स्थिति सुधर सकती है और ये सरकार की ओर से अच्छे संकेत भी मिल रहे हैं कि जेपीएससी में अमिताभ चौधरी को नियुक्त करके और जेपीएससी के भूतपूर्व अध्यक्ष सुधीर त्रिपाठी को जेएसएससी में ला करके सरकार ये चाहती है कि जो विसंगतियां हैं, जो समस्याएं आ रही हैं, इसको ठीक किया जाए। अभी तक जेएसएससी में चूंकि अध्यक्ष का पद नहीं था और जो मेंबर थे उनको अतिरिक्त प्रभार में रखा गया था, इसलिए ही समस्या आ रही थी रिजल्ट वगैरह को लेकर के। और अभी अध्यक्ष की नियुक्ति हो गई है तो रास्ता पूरा क्लियर हो चुका है और उम्मीद की जा रही है कि बहुत जल्द ही जेएसएससी अपने सारी नियुक्ति कर देगी, क्योंकि झारखंड में जेपीएससी और जेएसएससी दो प्रमुख ऑर्गेनाइजेशन है जो परीक्षा कंडक्ट करती है। खास करके जेएसएससी जो परीक्षा लेती है उस परीक्षा में जितने भी क्लास थ्री और क्लास फोर की नौकरी होती है, इंक्लूडिंग टीचर की वैकेंसी, ये सारे जेएसएससी के जिम्मे होते हैं। और जेपीएससी जितने प्रोफेसर वाली नियुक्ति होती है और जो BDO, CO, district education officer, DSP, सूचना सेवा, योजना सेवा वाले अधिकारी की नियुक्ति जेपीएससी करती है। तो ये दोनों में नए अध्यक्ष आ गए, दोनों का काम बहुत दिनों से रुका हुआ है। तो झारखंड में लगता है कि वैकेंसी की बाहर आने वाली है और ये अच्छी खबर है। उम्मीद करते हैं ऐसी अच्छी खबर आपके साथ लगातार शेयर करते रहेंगे और आप हमारे साथ बने रहिएगा। हमसे जुड़ने के लिए।